Good morning students, class third, today is your Hindi class. आज आपकी हिंदी क्लास है और मैं हूँ आपकी Hindi teacher Miss Mantasha. This is your chapter three. आपका चैप्टर फर्स्ट कंप्लीट हो चुका है, सेकंड कंप्लीट हो चुका है, अब आता है आपका चैप्टर थ्री, राजकुमारी विद्योत्तमा। चलिए रीडिंग स्टार्ट करते हैं, सभी बच्चों को ध्यान से सुनना है। आज से लगभग डेढ़ हज़ार वर्ष पहले की बात है। उस समय उज्जैनी में विक्रमादित्य नाम के राजा राज्य करते थे। एक जगह थी उज्जैनी, वहाँ पर एक राजा थे, उनका नाम था विक्रमादित्य। उन्हीं दिनों में उन्हीं दिनों मालवा के एक छोटे से राज्य के राजा शारदानंद थे। उनकी राजकुमारी का नाम विद्योत्तमा था। दो राजा हैं इस कहानी में, एक हैं विक्रमादित्य और एक हैं मालवा के छोटे से राजा शारदानंद। राजा शारदानंद की एक पुत्री थी, वे बड़ी रूपवती और विदुषी थीं। उसकी प्रतिज्ञा थी, प्रतिज्ञा यानी कि कसम, उनकी उन्होंने कसम खा रखी थी, मैं उसी राजकुमार से विवाह करूंगी जो मुझे शास्त्र अर्थ में हरा देगा। देश विदेश से अनेक विद्वान आए, परंतु राजकुमारी ने सभी को शास्त्र अर्थ में हरा दिया। हारे हुए पंडितों को बड़ी आत्मग्लानि हुई। वे राजकुमारी के घमंड को चूर करने की तरकीब सोचने लगे। घर लौटते समय उन्होंने देखा कि एक युवक पेड़ की जिस डाल पर बैठा है उसी डाल को काट रहा है। पंडितों ने कहा, राजकुमारी का विवाह इस महामूर्ख से होना चाहिए। वो जो व्यक्ति उन्हें दिखा था, उन्हें कैसे पता चला कि वो महामूर्ख है? उन्हें ऐसे पता चला कि वो जिस डाल पर बैठा है उसी डाल को काट रहा है। जिस डाल पर बैठा है उसी को काट देगा तो वो तो खुद नीचे गिर जाएगा। उसे इतनी भी बुद्धि नहीं थी, इसलिए वो कौन था? महामूर्ख था। पंडितों ने समझा बुझाकर युवक को पेड़ से नीचे उतारा और कहा, यदि तुम कहो तो हम तुम्हारा विवाह राजकुमारी से करवा दें। वे युवक मान गया। पंडितों ने उस उसे सुंदर वस्त्र पहनाए, वस्त्र यानी कि कपड़े, सुंदर कपड़े पहनाए और विद्योत्तमा के पास शास्त्र अर्थ के लिए ले गए। उन्होंने राजकुमारी से कहा, ये हमारे गुरु हैं, ये शास्त्रार्थ करने आए हैं, किंतु आजकल ये मौन व्रत धारण किए हुए हैं। मौन व्रत क्या होता है? मौन व्रत में बात नहीं करते हैं, चुप रहते हैं बिल्कुल। वो हमारा एक तरह का व्रत होता है बात नहीं करने का। अतः आपको इनमें से इनमें जो भी शास्त्र इनसे जो भी शास्त्रार्थ करना है संकेतों से कीजिए। ये संकेत में ही उनका उत्तर देंगे। संकेत होते हैं इशारे। इस प्रकार संकेत शास्त्रार्थ आरंभ हुआ। राजकुमारी ने एक उंगली उठाई। इस संकेत से वे कहना चाहती थी कि ईश्वर एक है। राजकुमारी के इस संकेत से मूर्ख ने सोचा कि राजकुमारी उसकी एक आंख फोड़ना चाहती हैं। नाराज होकर मूर्ख ने दो उंगलियां उठाईं। पंडितों ने इस संकेत की व्याख्या की। राजकुमारी द्वारा एक उंगली उठाने का आशय है कि भगवान एक है। हमारे गुरु ने दो उंगलियां उठाकर बताया है कि आत्मा और परमात्मा अलग अलग है।
समझ में आया आपको इतना? संकेतों से शास्त्रार्थ हो रहा था। तो राजकुमारी ने एक उंगली उठाई, उनका मतलब ये था कि एक उंगली से के मतलब ईश्वर जो है वो एक ही होता है। लेकिन वो महामूर्ख था, वो युवक, उसे क्या लगा कि वो उनकी एक आँख फोड़ना चाहती हैं। फिर अब राजकुमारी ने पांच उंगलियां उठाई। इस संकेत के द्वारा राजकुमारी कहना चाहती थी कि पांच तत्वों से बना शरीर श्रेष्ठ है, यानी कि हमारा जो शरीर है वो पांच तत्वों से बना हुआ है और वे श्रेष्ठ है। मूर्ख युवक ने समझा कि राजकुमारी उसे थप्पड़ मारना चाहती हैं, अतः उसने मुट्ठी बांधकर उसे घूंसा मारने की धमकी दी। पंडितों ने इस संकेत का अर्थ बताया। राजकुमारी ने पांच उंगलियां उठाकर बताया है कि पांच की पांच तत्वों से बना शरीर श्रेष्ठ है, किंतु हमारे गुरु ने मुट्ठी बांधकर बताया है कि आत्मा पांच तत्वों से भी श्रेष्ठ है। विद्योत्तम विद्योत्तमा ये सुनकर ये उत्तर सुनकर बड़ी प्रसन्न हुई। उसने हार मानकर उस उस मूर्ख युवक से विवाह कर लिया। वे प्रसन्न थी कि उसे विद्वान पति मिला है। वे युवक भी पंडितों की सूचना के अनुसार कुछ समय तक मौन धारण किए रहा। एक दिन ऊँट का बलबलाना सुनकर वे बोला वो बो, वे बोल उठा, उल्ट उल्ट। राजकुमारी ने ऊँट का गलत उच्चारण सुना तो माथा पीट लिया। उसे समझते देर नहीं लगी कि उसका पति निरक्षर है। उसने उसे तुरंत राजमहल से निकाल दिया। पत्नी से अपमानित होकर युवक की सोई हुई आत्मा जाग उठी। उसने संकल्प किया कि वे जब तक विद्वान नहीं हो कि जब तक मैं विद्वान नहीं हो जाऊंगा पत्नी को अपना मुंह नहीं दिखाऊंगा। कुछ ही वर्षों में वे महाकवि कालिदास के नाम से विख्यात हो गया। उसके लिखे शकुंतलम, मेघदूतम तथा रघुवंशम आदि महाकाव्यों की चर्चा राज दरबारों में होने लगी। कालिदास की विद्वान कालिदास की विद्वा उसकी विद्वता उसकी पत्नी विद्योत्तमा ने ही नहीं बल्कि सारे विद्वानों ने स्वीकार की। उज्जैनी के महाराज विक्रमादित्य ने अपने नवरत्नों में कालिदास को स्थान दिया। आज विश्व साहित्य में कालिदास को सम्मानीय स्थान प्राप्त है। यह आपका चैप्टर था, आप इसकी रीडिंग करेंगे और इसे समझेंगे कि इसमें क्या बताया गया है। आपके इस चैप्टर के शब्दार्थ हैं, ये आपको अपनी कॉपी पर करने हैं और ये आपका होमवर्क है।